Hello friends, welcome back to crazytronics. आज की इस वीडियो में हम pulseln function के बारे में देखेंगे। pulseln function क्या होता है और इसका यूज़ क्यों किया जाता है, इसके बारे में हम इस वीडियो में डिटेल में देखेंगे। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी किए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि pulseln function क्या होता है। फ्रेंड्स, pulseln function एक ऐसा फंक्शन है जिसका यूज़ करके हम Arduino की डिजिटल पिन पर आने वाले डिजिटल सिग्नल का ऑन टाइम या फिर ऑफ टाइम पता कर सकते हैं। इसका मतलब कि ये सिग्नल कितने समय तक हाई रहेगा या फिर कितने समय तक लो रहेगा, इसे हम pulseln function का यूज़ करके पता कर सकते हैं। इसका सिंटेक्स रहता है पल्स इन और इसके अंदर आपको तीन पैरामीटर्स लिखना पड़ता है। सबसे पहले आपको लिखना पड़ता है पिन नंबर, कि आप कौन से पिन पर पल्स को रीड करना चाहते हैं, और इसके बाद आपको लिखना पड़ता है हाई या फिर लो। अगर आपको कैलकुलेट करना है कि कोई पल्स कितने समय तक हाई रहती है, तब आपको यहाँ पर हाई लिखना पड़ता है। और अगर आपको ये पता करना है कि कोई पल्स कितने समय तक लो रहती है, तब आपको यहाँ पर लो लिखना पड़ता है। और इसके बाद में तीसरा पैरामीटर है टाइम आउट। फ्रेंड्स, ये जो तीसरा पैरामीटर है टाइम आउट, ये ऑप्शनल रहता है और जनरली इसका बहुत कम यूज़ किया जाता है। अगर हमने pulseln function में टाइम आउट लिखे हैं, तब pulseln function उस टाइम के बाद में पल्स को रीड करना शुरू करेगा। फ्रेंड्स, pulseln function को और अच्छे से समझने के लिए यहाँ पर हम एक एग्जाम्पल देखेंगे, इससे आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। मान लीजिए कि मेरे पास में एक Arduino है और मैंने इस Arduino से एक डिजिटल सेंसर को कनेक्ट किया हूँ और ये डिजिटल सेंसर Arduino को डिजिटल सिग्नल सेंड करता है, जिसमें पल्स हाई रहती है या फिर लो रहती है। मान लीजिए कि मैंने यहाँ पर सेंसर को Arduino की डिजिटल पिन सिक्स से कनेक्ट किया हूँ। तो अगर मैं यहाँ पर ये पता करना चाहता हूँ कि ये digital pulse कितने समय तक हाई रहता है, तो इसके लिए मैं लिखूँगा पल्स इन सिक्स हाई। तो pulseln function मुझे रिटर्न में टाइम की वैल्यू देगा जो कि माइक्रो सेकेंड में रहेंगी, और ये वही टाइम है जितने देर तक पल्स हाई रहती है। और ठीक इसी तरह से अगर मैं पता करना चाहता हूँ कि ये पल्स कितने समय तक लो रहती है, तो इसके लिए मैं लिखूँगा पल्स इन सिक्स लो। तो इस तरह से pulseln function मुझे रिटर्न में जो टाइम की वैल्यू देगा ये वही टाइम रहेगा जितने देर तक पल्स लो रहती है। तो फ्रेंड्स, इस तरह से pulseln function काम करता है। लेकिन यहाँ पर आपको कुछ बातों का याद रखना पड़ेगा। मान लीजिए कि मैंने लिखा पल्स इन सिक्स हाई, और अगर पिन नंबर सिक्स पर पहले से ही हाई इनपुट आ रहा है तब pulseln function वेट करेगा जब तक कि ये पल्स लो नहीं हो जाती। और फिर लो होने के बाद में जब दोबारा ये पल्स हाई होंगी तब pulseln function काउंट करना शुरू करेगा और तब तक काउंट करेगा जब तक कि ये पल्स हाई रहती है। और जैसे ही ये पल्स लो हो जाएगी वैसे ही pulseln function काउंट करना बंद कर देगा। और ये जो टाइम है जितने देर तक पल्स हाई रहती है, इस टाइम को pulseln function रिटर्न करेगा। और ठीक इसी तरह से अगर मैंने लिखा पल्स इन सिक्स लो और पिन नंबर सिक्स पर अगर पहले से ही लो इनपुट आ रहा है तब pulseln function वेट करेगा जब तक ये पल्स दोबारा से हाई होकर लो नहीं हो जाती। और जब ये पल्स दोबारा लो होंगी तब pulseln function काउंट शुरू करेगा और तब तक काउंट करेगा जब तक ये पल्स हाई नहीं होती। और जैसे ही ये पल्स हाई होंगी वैसे ही pulseln function काउंट बंद कर देगा। और ये जो टाइम है जितने देर तक पल्स लो रहती है, इस टाइम को pulseln function रिटर्न करेगा। और इसके बाद आपको सबसे इम्पॉर्टेंट बात ये याद रखना है कि pulseln function का यूज़ करके हम 10 माइक्रो सेकेंड से 3 मिनट तक पल्स की लेंथ कैलकुलेट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, I hope कि आप इन पॉइंट्स को अच्छे से समझ गए होंगे। अगर आपको अभी भी कोई डाउट है तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों तक इस वीडियो को शेयर कीजिए। और अगर आप Arduino की प्रोग्रामिंग को बेसिक से सीखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। वीडियो को आखिरी तक देखने के लिए thank you so much.